आज में आपको हल्वा कदू और बक्रे का गोश्ट बनाना बताऊंगी बेहद असानी के साथ आईए बनाते हैं जी वीवर यह देखें एक किलो का है ठीक है इसको मैंने दोच कुड़े करूंगी ठीक है यह सब्सक्राइब किलो एक किलो के करीब है इसमें एक पाउट माटर जाएंगे ठीक है जी और यह अदा किलो गोश्ट है ठीक और यह चोटा सा प्यास क्योंकि इसलिए कि यह खुद मिठा होता है और इसमें सिर्फ अभी जो चड़ाने के लिए हम करेंगे लसन पॉडर अद्रक पॉडर और नम और यहां पर गोश्ट जल्दी गलता है तो यह वाला मैं एक कप पानी का डालूँगे ठीक है जी अब मैं इसको अभी इसमें और कुछ नहीं डालेंगे मैं इसको गोश्ट को गिला लूँगी और अच्छी तरह जब गल जाए फिर मैं आपको दिखाती हूँ जी वीवर यह देखें यह मैंने क्योब काट लिए है ऐसे चिलके उतारें और उसके भी जनकाल दें और क्योब काट लें यह हमारा हलवा का दू तीयार है यह मैंने टमाटर झी एक पाव काट लिए हैは अब इसके मसाल combien जाएगा कुटिवी farm ये एक चमच पिसी वी मिर्च आदी चमच पिसावा धनिया एक चमच और एक चमच ही पिसावा गरम साला लेकिं ये आखर पर जाएगा ठीक है जी अब मैं इसको शुरू करती हूँ जी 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 देखे हैं वीवर्स हमारे गोस्ट यह बहुत उछ प्रीय के से गल गया है ये भी ट्यार होगे है ठीक है जी वीवर्स यह आड़ा 2-5 cups मैं आउल लिया है अगर आप चाते हैं तो खंड हों कम चानृ ब़ीं आ अगर जासा अगर चीए ठीक हैं हमरे जाल में पल लक अब इसमें जब तक यह टमाटर नरब नहीं हो जाते हम इसको पकाएंगे जी वीवर यह देखें हमारे टमाटर गल गये अब इसमें आपने हल्वातबू डाल देना है नमक अभी नहीं डालना क्योंकि यखनी में भी नमक है जब यह गल जाएगा फिर हम चख कर अगर कम होग अब मैं इसी की आंच को हलका करके इसको डम लगा दूंगी गलने तक जब यह गल जाएगा फिर मैं आपको डिश में नकालके दिखाती हूं ठीक है जी वीवर यह देखें मैंने बताया ना कि मैंने भून लिया है अब इसमें गोश्ट भी चला गया है अब मैं इसको इसको डालेंगे और इसको दिश में नकालेंगे अभी मैं दिश में नकालके दिखाती हूं जी वीवर यह देखें हमारा हलवा कदू और गोश्ट त्यार है उमीदा आपको मेरी यह रस्पी पसंद आई होगी आप फिर मिलेंगे एक नहीं रस्पी के साथ इजाज़त